Carbon के पास टोटल छः इलेक्ट्रॉन होते हैं। फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन समा सकते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन ने फर्स्ट शेल ऑक्यूपाई कर ली और सेकेंड शेल में आठ इलेक्ट्रॉन समा सकते हैं, लेकिन carbon के पास सिर्फ चार इलेक्ट्रॉन बचे हैं, तो चार इलेक्ट्रॉन सेकेंड शेल ऑक्यूपाई कर लेते हैं। Carbon चाहता है कि उसकी आउटरमोस्ट शेल कंप्लीट हो जाए, तो उसके पास दो तरीके हैं ये करने के, या तो वो covalent bond बनाए या ionic bond बनाए। तो इस वीडियो में हम समझेंगे carbon ionic bond क्यों नहीं बना सकता। फर्स्ट कंडीशन को समझते हैं, जिसमें carbon ने कहीं से एक एक कर चार इलेक्ट्रॉन ले लिए, तो इससे होगा क्या, carbon की आउटरमोस्ट शेल साइज बढ़ जाएगी। Carbon के पास प्रोटॉन छः है, लेकिन अब इलेक्ट्रॉन दस हो गए, तो इससे carbon अनस्टेबल हो जाएगा, तो ये कंडीशन काम नहीं करेगी। अब दूसरी कंडीशन देखते हैं, जिसमें carbon ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज़ किया, तो इससे क्या होगा, शेल साइज कम हो जाएगी। अब प्रोटॉन तो छः है, लेकिन इलेक्ट्रॉन पाँच हो गए, जिसके कारण प्रोटॉन उन्हें अपनी तरफ खींचेंगे। तो जब हम दूसरे इलेक्ट्रॉन को निकालना चाहेंगे तो हमें पहले इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी एनर्जी लगानी पड़ी थी उससे ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी। अगर मान लो हमने सेकेंड इलेक्ट्रॉन को भी निकाल लिया, तो आउटरमोस्ट शेल और छोटी हो जाएगी, प्रोटॉन्स इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेंगे और तीसरे इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें फर्स्ट और सेकेंड इलेक्ट्रॉन से भी बहुत ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी। तो इसलिए carbon ionic bond नहीं बनाता, वो covalent bond ही बनाता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बीच में जो लोगो दिख रहा है उसे दबाकर, और ये दोनों वीडियो भी देखना ना भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में Instagram की लिंक है, जाके उसे फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।